तो हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है। आज हमारे पास है ये Asus Vivobook Pro 15 और ये मॉडल है M6500। काफ़ी टाइम हो गया दोस्तों लैपटॉप की वीडियो करे हुए, तो इस वीडियो में सारी बात करेंगे इसके बारे में, इसके प्रोज और कॉन्स सारे आपको बताता हुआ चलूंगा। वीडियो एंड तक आप ज़रूर देखना। स्पेक्स की यहाँ पर ज़्यादा बात नहीं करेंगे, सीधा रिव्यू पे जंप करेंगे। पर मोटा मोटा अगर देखें तो यहाँ पर आपको Ryzen 7 5800H powerful processor देखने के लिए मिलता है, डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड देखने के लिए मिल जाता है GTX 1650 चार जी बी का, और सोलह जी बी की रैम है जिसे आप अपग्रेड नहीं कर सकते, मैक्सिमम है 3200 मेगाहर्ट्ज़ की, और 512 GB की SSD इसमें आपको मिल जाती है जनरेशन 3। ठीक है जी, तो बिल्ड क्वालिटी से शुरू करते हैं। और दोस्तों मेरा मानना है कि बिल्ड क्वालिटी एक ऐसी चीज़ है जिस पर आपको ध्यान देना चाहिए। काफ़ी लोग इग्नोर कर देते हैं, पर लैपटॉप एक ऐसी चीज़ है जो काफ़ी टाइम तक आपके साथ रहता है। मैक्सिमम लोगों का मैंने देखा हिंज विंज की तरफ से उखड़ जाता है या फिर कुछ बॉडी वॉडी इतनी वीक होती है उसकी, तो इसका ध्यान ज़रूर दीजिए। यहाँ पर क्या है कि जो इसकी लिड है वो मेटल की आपको देखने के लिए मिलती है, बाकी जो बॉडी है वो हार्ड प्लास्टिक है, पर हार्ड प्लास्टिक जैसा लगता नहीं, काफ़ी अच्छा है, दबता बबता नहीं कहीं से। हिंज की क्वालिटी भी दोस्तों बढ़िया है, काफ़ी स्टडी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। 180 डिग्री वाली हिंज मिलती है आपको इसमें, थोड़ा आराम से खूब लिटा विटा के इस्तेमाल करो। और एक हाथ से ओपन होता है नहीं, ये आपको दिखा देते हैं एक बारी। नहीं होगा दोस्तों एक हाथ से ओपन, दूसरा हाथ आपको यहाँ पे लगाना पड़ेगा। अब दोस्तों 15 इंचेस का लैपटॉप है, बड़ा लैपटॉप है, तो हल्का फुल्का तो ये वॉबल करता है, जो कि बिल्कुल नॉर्मल है। कोई भी लैपटॉप यहाँ पर इतना तो वॉबल करेगा ही। एक चीज़ दोस्तों काफ़ी बढ़िया यहाँ पे आपको मिलती है, इसका जो ट्रैक पैड है वो यहाँ पर काफ़ी बड़ा है as compare to other Windows laptops. और कीबोर्ड की भी अगर हम बात करें तो बैकलिट कीबोर्ड है और की ट्रेवल भी काफ़ी अच्छा है, और ओवरऑल जो टाइपिंग एक्सपीरियंस रहा मेरा वो काफ़ी अच्छा रहा इसके साथ। बाकी 1080p का वेबकैम है प्राइवेसी शटर के साथ, और जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो यहाँ पर पावर बटन के साथ आपको मिलता है। और दोस्तों फिंगरप्रिंट से याद आया, जो इसकी ये बॉडी है ये पूरी की पूरी फिंगरप्रिंट मैग्नेट है, इसके कलर की वजह से, डार्क कलर की वजह से काफ़ी जल्दी मतलब गंदा हो जाता है ये, कुछ मतलब आप थोड़ी बहुत देर इस्तेमाल करो गंदा दिखने लगता है, तो ये एक कौन ही मान लो इसका। पोर्ट्स में भी दोस्तों यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, भरपूर आपको मिल जाते हैं। लेफ्ट साइड की बात करें तो यहाँ पर दो USB 2.0 type A port मिल जाते हैं आपको। राइट में 3.5 mm ऑडियो जैक है, SD card slot है, USB 3.2 generation 2 type C port है। और ये जो पोर्ट है दोस्तों यहाँ पे आप इसके थ्रू चार्ज भी कर सकते हो इसको, और डिस्प्ले भी कनेक्ट कर सकते हो। HDMI 1.4, और दोस्तों जो HDMI 1.4 होता है ये 4K 30 FPS तक आप इससे डिस्प्ले कनेक्ट कर सकते हो, और 2K में 60 FPS तक, और 1080p की अगर हम बात करें तो 120 FPS तक ये जा सकता है, पर 144 तक भी मतलब सपोर्ट करता है, लेकिन ये आपकी डिस्प्ले पर डिपेंड करता है। इन जनरल बात करें तो 1080p में 120 FPS तक ही मैक्स रिजोल्यूशन आपका सपोर्ट करेगा। इसके अलावा एक USB 3.2 generation 1 port मिल जाता है और एक आपका चार्जिंग के लिए आपको ये पोर्ट मिलता है। अब डिस्प्ले का जो मामला है दोस्तों वो यहाँ पर ऐसा ही है, थोड़ा सा 144 रिफ्रेश हर्ट्ज के साथ यहाँ पे आपको डिस्प्ले मिलती है, IPS technology ही है, पर यहाँ पर एक कैच है। ये जो दोस्तों डिस्प्ले है ये 45% NTSC score के साथ आती है, पर यहाँ पर ये डिस्प्ले बिल्कुल भी वीडियो एडिटिंग के लिए अप्रोप्रिएट नहीं है। अगर आपको वीडियोस वगैरह एडिट करनी है, कलर ग्रेडिंग करनी है, तो इस वाली डिस्प्ले के तरफ मत जाना। इसका ओलेड वाला वर्जन भी आता है सेम लैपटॉप का, वो देख लेना अगर आपका बजट ज़्यादा है, थोड़ा महंगा है वो, पर वो ले लेना अगर वीडियो एडिटिंग का बहुत ज़्यादा काम है, कलर ग्रेडिंग का मेन काम है आपको तो। वैसे नॉर्मल यूजेज के लिए डिस्प्ले ठीक है, कुछ ज़्यादा ऐसा कुछ पता चलता नहीं है, वीडियो वगैरह देख रहे हो आप उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ब्राइटनेस भी डिस्प्ले की काफ़ी अच्छी है, 400 निट्स की ब्राइटनेस है, कोई दिक्कत नहीं आती आपको इंडोर आउटडोर में, काफ़ी अच्छी ब्राइटनेस इसमें मिल जाती है। अब दोस्तों ये जो लैपटॉप है ये टारगेट करता है परफॉर्मेंस को। परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो यहाँ पर Ryzen 7 5800H series का प्रोसेसर है और दोस्तों ये काफ़ी केपेबल प्रोसेसर है। कुछ भी जो टास्क हैं आपके डे टू डे टास्क वो तो आराम से हैंडल करेगा ही, इवन वीडियो एडिटिंग भी बड़े आराम से आप इस पर कर सकते हो अगर बस एक वो कलर ग्रेडिंग वाला पॉइंट छोड़ दो। केपेबल प्रोसेसर है, कर देगा वीडियो एडिट आराम से। बाकी चार जी बी का ग्राफिक कार्ड है GTX 1650, ये भी दोस्तों टेन एट्टी पी में जी टी ए फाइव जैसे जो गेम्स हैं वो आपके बड़े आराम से चला देगा, कोई दिक्कत वाली बात उसमें है नहीं। हमने यहाँ पर दोस्तों वैलोरेंट काफ़ी खेला इस पर, 200 प्लस एफ पी एस, 220, 250 एफ पी एस बड़े कंसिस्टेंट हमें यहाँ पर मिल रहे थे। बाकी हैवी सॉफ्टवेयर्स हो गए जैसे कि मैटलैब, एंड्रॉयड स्टूडियो, ये भी इस पर बड़े आराम से चल रहे हैं। तो कोडिंग वगैरह के लिए भी अगर आप ये लैपटॉप देख रहे हो ना तो बढ़िया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। स्पीकर्स यहाँ पर भाई हरमन कार्डन के हैं, डॉल्बी एटमॉस के सपोर्ट के साथ, डाउन फायरिंग है। और अगर मैं लाउडनेस वगैरह की बात करूँ तो ठीक है स्पीकर्स, ना ही बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं, मतलब ऐसे हैं कि आपको प्रॉब्लम नहीं होगी सुनने में, अगर आप मूवी वगैरह देख रहे हो तो चल जाएगा काम। कनेक्टिविटी के मामले में यहाँ पर वाईफाई 6 का सपोर्ट है, ब्लूटूथ 5 है और यहाँ पर Windows 11 है आउट ऑफ द बॉक्स और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वगैरह भी आपको मिल जाता है। बैटरी बैकअप भी यहाँ पर अच्छा बोलूँगा मैं। यहाँ पर ये एच सीरीज़ का प्रोसेसर है, यू सीरीज़ का प्रोसेसर नहीं है, गेमिंग प्रोसेसर है, तो पावर तो ये खाएगा ही, पर जैसे नॉर्मल टास्क हैं उनमें अच्छा बैटरी बैकअप मिल जाता है, 5 से 6 घंटे का आराम से मिल जाता है। बाकी गेमिंग करते हुए तो बैटरी बैकअप का कोई मतलब है नहीं, पावर लगा के ही, पावर में लगा के ही खेलोगे आप, ये तो आपको पता ही है। बाकी फैन वैन इसके बढ़िया हैं, गेमिंग वेमिंग करते हुए भी इतनी ज़्यादा नॉइस नहीं करते, काफ़ी सही हैं। बाकी जितना मैंने इसको यूज़ किया अभी तक ऐसा कोई इशू भी नहीं आया। और एक फाइनल कंक्लूजन की अगर हम बात करें तो कॉलेज स्टूडेंट्स जैसे कि हैं उनके लिए काफ़ी रिकमेंडेड है ये लैपटॉप। और एक परफॉर्मेंस ओरिएंटेड लैपटॉप है, मल्टीपर्पज़ लैपटॉप है, गेमिंग आप इस पर कर सकते हो, वीडियो एडिटिंग इस पर कर सकते हो, नॉर्मल टास्क तो आपके हो ही गए, हैवी सॉफ्टवेयर बड़े आराम से चला लेगा, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। बस एक डिस्प्ले वाला पॉइंट आप छोड़ दो, और मुझे नहीं लगता बाकी लोगों के लिए वो मैटर करेगा। 144 हर्ट्ज़ की स्क्रीन है तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, और प्राइस भी इसका ठीक है, 67,000 में लैपटॉप आपको मिलता है। और एसोस का लैपटॉप है तो सर्विस वगैरह भी इसकी बढ़िया है, जितना मेरा एक्सपीरियंस रहा, तो आप इस लैपटॉप के लिए जा सकते हो, हाईली रिकमेंडेड। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and stay tuned.